आज के इस एपिसोड में हम डिसकस करने वाले हैं future consumer share के बारे में जहां हमने देखा कि ये stock एक range के बीच में trade होते हुए दिख रहा था लेकिन पिछले trading session में इस stock के अंदर upper circuit लगा उसके बाद जो closing रही वो सारे 18% की तेजी में closing रही है तो आखिर इस stock के अंदर तेजी क्यों दिखी और आपने इस stock के अंदर क्या करना चाहिए अगर आपकी position पहले से हैं और आपकी buying price उपर की है या फिर आप fresh position लेना चाहते हैं इस तेजी को देख करके तो आपको क्या करना चाहिए आईए इस episode में जानते हैं हाई दिस साइड प्रियर अंजन और वाचिंग तेजी पेस का क्लोजिंग हुआ है जिसका मुखे कारण यह रहा है कि इस stock के अंदर जो volume दिखा उस दिन का वो सारे 14 करोर की volume थी अमुमान किसी भी पैनी stock में भी जो है सारे 8-9 करोर के आसपास का volume में बहुत ज्यादा माना जाता है वहीं इस stock की volume की बात करे तो वो बहुत ही ज्यादा देखने को मिला था उसका मुखे कारण यह रहा था कि लगभग 1 करोर 28 लाक के आसपास की जो है bulk transaction देखने को मिली जो की buying हुई उसके बाद 1 करोर 17 लाक के आसपास की उसी bulk transaction में से जो share था उसको बेच दिया गया और लगभग 10 लाक quantity की जो buying है उसको positionally hold किया गया है उसके साथ ही हमने दूसरा transaction देखा है जिसमें की लगभग 2 लाक की quantity रही है यह दो मुखे transaction थे जिसके कारण stock के अंदर तेजी दिखी और इसका volume expand होते में दिखा है वहीं अगर fundamentally stock को देखेंगे तो यह stock एक बिवाद में फसा हुआ है Amazon और Reliance के बीच में यह जो जितनी भी इस group की company है वो पिस्ती हुई दिख रही है Amazon और Reliance के लराई के बीच यह जो group है future consumer group के जितने भी stock है यह पिस्ता हुआ दिख रहा है जिसको हमने एक अलग episode में cover किया है आप चाहें तुसे episode को visit कर सकते हैं वहीं अगर fundamentally stock को देखें तो यह stock ठीठा की है बहुत सांदार नहीं है क्योंकि promoters के holding के अगर आप बात करें तो इस stock के अंदर promoter की holding मातरो 14% की है जिसमें से की 88% की holding place है जो पहले quarter में 95% था उसको कम करके 88% के holding को place रखा गया है वहीं इस stock के अंदर जो F20 की holding है वो लगवग 9% के आसपास है fundamentally यह company बहुत ही अच्छी नहीं दिखती है ठीट ठाकी है अगर reliance इसको acquire करती है तो वाकई जो 10 रुपया का price दिख रहा है वो आपको 80 plus price दिख सकता है लेकिन अभी ये विवाद में है अभी quote में इसकी case चल रही है तो अभी इस share को buy करना मुझे personally long term के लिए अच्छा नहीं लग रहा है वहीं अगर आपने short term के लिए इस stock के अंदर position बनानी है तो आप short term के लिए position ले सकते हैं जिस प्रकार से इस stock के अंदर volume दिखा है जहां ये stock अभी 10 रुपे के price पे trade हो रहा है वहीं अगर आप phrase position लेना चाहते हैं तो सारे 8 रुपे के stock loss को follow करें और जो target रहेगा अगले 1-1.5 मैना के लिए वो 16 plus का target रहेगा वहीं अगर quote से कुछ positive news आती है तो ये stock आपको 40-45 के उपर भी trade होते वे दिख सकता है इस बात को मैं नकारता नहीं हूँ वहीं shorter में जो इसका जो RSI है वो overbought है चुकि इसका volume बहुत ही जादा था किसी भी penny stock को बस technically देख करके buy नहीं करना है उसके fundamental और future growth prospect को जरूर देखना है बांकि किसी भी penny stock में किया गया investment आपका zero भी हो सकता है और penny stock में किया गया investment बहुत ही risky होता है इसमें risk और reward को समझें और अपने financial advisor से जरूर consult करें Thank you मिलते हैं फिर next episode में